नमस्कार साथियों, तो current affairs की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूं। भाई पहले तो माफ़ी चाहता हूं, दो दिन के लिए आपकी क्लास थोड़ी डिस्टर्बेंस रही, पर दोनों दिन क्लास का बच्चों बहुत मजबूरी थी, अब मैं आपको यहाँ नहीं बताना चाहता हूँ, इसलिए डिस्टर्ब रही कल शाम की क्लास और आज सुबह की, ठीक है। अब कोशिश रहेगी बिल्कुल रेगुलर क्लास करने की। पहले तो बच्चों ये बताओ, सबको ठीक आवाज़ आ रही है सब कुछ? क्योंकि घर से ही क्लास हो रही है बच्चों, घर से ही क्लास है और सुबह की क्लास भी अब घर से ही होगी 99% जब तक ज़रूरत नहीं पड़ेगी जाने की, ठीक है बच्चों। जल्दी बताओ एक बार मुझे, एक बार जल्दी से बताओ, क्या सबको आवाज़ वगैरह बिल्कुल फिट आ रही है? आज बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, सम्मेलन का बड़ा छोटा सा टॉपिक था, इसलिए मैंने वो आज के लिए नहीं रखा है बच्चों, ठीक है, आज के लिए मैंने नहीं रखा है बच्चों। हिंदी की क्लास का टाइम हो गया है, मैं जानता हूं आज थोड़ा मैं लेट हूं, तो आप हिंदी की क्लास ले सकते हो, बाद में ले लेना जब आपका टाइम हो, ठीक है। कल से बिल्कुल टाइम पे शुरू करूंगा बच्चों, ठीक है। जल्दी से एक बार बताओ बच्चों, क्लियर है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है आवाज? पुलकित दूसरे चैनल पे भी हो रही है लाइव? पुलकित, पुलकित, चलो पुलकित एक कमेंट में ही बता देना दूसरे चैनल पे सब ठीक चल रहा है या नहीं, ठीक है। चलो शुरू कर देते हैं बच्चों। आज इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों current affairs का, जिन्हें आज टाइम मिले आज देख लेना, बाद में टाइम मिले बाद देख बाद में देख लेना। चलो थोड़ा मैं ध्यान रखूंगा इसका भी बच्चों। कल शाम क्लास नहीं हो पाई, आज सुबह नहीं हो पाई, मैं फिर से माफी चाहता हूं भाई आप लोगों से, बहुत बहुत मजबूरी थी इसलिए नहीं हो पाई, ठीक है। अब घर से ही क्लास होगी तो एक आध क्लास वैसे भी फालतू ले लिया करूंगा। चलो बच्चों, Olympic games and their history, Olympic के बारे में बात करेंगे। जो स्टैटिक के सवाल बन सकते हैं वो स्टैटिक के भी बच्चों, जो नॉर्मल सवाल बन सकते हैं उन नॉर्मल के भी बारे में बात करेंगे, ठीक है, जो नॉर्मल बन सकते हैं। तो देखिए शुरुआत करते हैं, what do the Olympic rings mean. Ring जो है इनका क्या मतलब है बच्चों? देखो एक नीले कलर का ऐसे पांच छल्ले होते हैं। ओलंपिक के कितने छल्ले होते हैं बच्चों? पांच छल्ले होते हैं। जो नीला है वो यूरोप को प्रदर्शित करता है, हमारा वाला जो एशिया है वो पीले को प्रदर्शित करता है बच्चों। अफ्रीका अंध महाद्वीप भी कह देते हैं, इसलिए काले रंग को करता है बच्चों रिप्रेजेंट। ऑस्ट्रेलिया जो है ग्रीन कलर को रिप्रेजेंट करता है बच्चों, और रेड को अमेरिका, क्योंकि लड़ाई भिड़ाई में अमेरिका रहता है हर वक्त बच्चों, ठीक है, दोनों लड़ाई भिड़ाई में रहता है बच्चों, ठीक है पुलकित, सही है, मिल गया मैसेज पुलकित। यूरोप जो है नीला और अफ्रीका जो है बच्चों क्या ब्लैक, जो एशिया है येलो और ऑस्ट्रेलिया बच्चों हरा और लाल। अब इससे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं? ओलंपिक रिंग्स कितने हैं? पांच हैं। ओलंपिक में जो काले रंग का छल्ला है क्या वो अमेरिका को प्रदर्शित करता है? नहीं जी, अफ्रीका को करता है। लाल रंग का क्या एशिया को करता है? नहीं जी, एशिया को पीले रंग का करता है। यूरोप को नीले रंग का करता है। यूरोप जितने भी देश हैं सब चारों तरफ पानी वानी से ही घिरे हुए हैं, बीच में है ना, बीच में पानी है, कहीं साइड में पानी है, कहीं भी, तो नीले कलर को वो रिप्रेजेंट करता है बच्चों, ठीक है। चलो ध्यान रखना है। ओलंपिक के झंडे पर बना हर एक एक जो रिंग है बच्चों वो पृथ्वी के एक महाद्वीप के लिए है। ब्लू यूरोप के लिए, ब्लैक अफ्रीका के लिए, रेड अमेरिका के लिए, येलो एशिया के लिए और ग्रीन जो है ऑस्ट्रेलिया के लिए, ठीक है। पहले ओलंपिक कब खेले गए? तीन सवाल। अब अपने आप से पूछो ये तीन सवाल कि पहले ओलंपिक कब खेले गए, क्या आपको पता है? क्या कहां खेले गए ये आपको पता है? आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब हुई, क्या ये आपको पता है बच्चों? देखो तो देखो पहले कब खेले गए, सात सौ छिहत्तर बिफोर क्राइस्ट, बीसी का मतलब बिफोर क्राइस्ट, यानी लगभग अट्ठाईस सौ साल पहले, लगभग अट्ठाईस सौ साल पहले खेले गए बच्चों। दूसरा है कहां खेले गए? ओलंपिया ग्रीस यानी यूनान में खेले गए। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब हुई? वो एथेंस यानी कि वो भी यूनान में हुई। यानी दोनों ही कहां हुई बच्चों? शुरुआत यूनान में ही हुई। आधुनिक हुए अट्ठारह सौ छियानवे से शुरू, क्योंकि ओलंपिक कमेटी ही बनी थी अट्ठारह सौ चौरानवे में, तो ठीक है, अट्ठारह सौ चौरानवे में तो ओलंपिक कमेटी ही बनी थी बच्चों, ठीक है। चलो तो बच्चों ओलंपिक खेलों का नाम क्यों पड़ा? क्योंकि ओलंपिया नाम की जगह पे हुए थे, इसलिए ओलंपिक खेलों का नाम पड़ा बच्चों, ठीक है। आधुनिक ओलंपिक खेलों का जन्मदाता किसे कहा जाता है? एक शख्स थे पायरे डी कोबर्टिन। क्या नाम था बच्चों? पायरे डी कोबर्टिन एक शख्स का नाम था। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी की स्थापना की तेईस जून अट्ठारह सौ चौरानवे में। उन्होंने ओलंपिक फिर से शुरुआत करने के लिए प्रयास करे, इसीलिए बच्चों इनका नाम आता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना अट्ठारह सौ चौरानवे में किसके प्रयासों से हुई? तो वो भी इनके ही प्रयासों से हुई। इन्हीं को इसलिए जन्मदाता भी कहा जाता है आधुनिक ओलंपिक खेलों का बच्चों, ठीक है। चलो, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहां है बच्चों? लुसाने स्विट्जरलैंड में। कहां पर है? लुसाने स्विट्जरलैंड में। बच्चों कल शाम क्लास नहीं हुई और आज सुबह नहीं हुई, दो क्लास नहीं हुई, माफी चाहता हूं। इस वीक कर दूंगा, दो दिन बहुत बेकार गए हैं, अब मैं यहां डिस्कस नहीं करना चाहता हूं, इसलिए अभी क्लास लेंगे बच्चों, ठीक है, प्लीज। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड। और ओलंपिक का मोटो क्या है बच्चों? ओलंपिक का मोटो देखो पहले क्या हुआ करता था, ओलंपिक का मोटो किस लिए है, क्या उद्देश्य है ओलंपिक का, ठीक है बच्चों। देखो तो मोटो जो है सिटियस आल्टियस फोर्टियस, तीन वर्ड हुआ करते थे ओलंपिक के मोटो में, सिटियस आल्टियस फोर्टियस, जिसका मतलब है अंग्रेजी में फास्टर सिटी, सिटी की लाइफ होती है बहुत फास्ट, तो सिटियस हो गया बच्चों। आल्टियस अल्टीट्यूड कहते हैं ऊंचाई को, तो हो गया हायर। और बच्चों फोर्ट कैसा होता है? फोर्ट मजबूत होता है, इसलिए स्ट्रॉन्गर, इसलिए क्या हो गया बच्चों? स्ट्रॉन्गर हो गया। तो पहले हुआ करता था सिटियस आल्टियस फोर्टियस, सिटी तेज लाइफ को रिप्रेजेंट करता है तो बच्चों फास्टर, और जो आल्टियस है बच्चों हायर, और फोर्टियस है स्ट्रॉन्गर, याद रखना है, ठीक है। अब नया एक वर्ड और जुड़ गया, Citius Altius Fortius Communiter, Citius Altius Fortius Communiter. और कम्युनिटर जो है इसका मतलब अगर अंग्रेजी में देखें टुगेदर। क्या है बच्चों? टुगेदर। यूरोप को रिप्रेजेंट करता है, येलो एशिया को करता है, ये अफ्रीका को करता है, ये बच्चों किसको? ऑस्ट्रेलिया को करता है, और ये अमेरिका को करता है। किसको करता है? ये अमेरिका को करता है। तो सिटियस क्योंकि फास्ट चल रहा है, फास्ट लाइफ है, तो सिटियस। आल्टियस यानी अल्टीट्यूड से होकर आ रहा है तो हायर हो जाएगा बच्चों। फोर्टियस यानी फोर्ट के जैसा हो जो, स्ट्रॉन्ग यानी स्ट्रॉन्गर हो जाएगा। और बच्चों अगला है कम्युनिटर यानी टुगेदर, साथ साथ। कम्युनिटर का मतलब है साथ साथ, कम्युनिटी में रह रहे हैं। कम्युनिटी, कम्युनिटी माने समुदाय, जहां लोग साथ साथ रहते हैं उसे कहते हैं बच्चों कम्युनिटर, ठीक है। चलो ओलंपिक का ध्वज जो है पहली बार कब फहराया गया? सीधा सीधे सवाल आता है बच्चों, कब फहराया गया और ध्वज की पृष्ठभूमि किस रंग की है? बैकग्राउंड, बैकग्राउंड जो है ओलंपिक का जो फ्लैग है उसका किस तरह का है? तो देखो 1920 में एंटवर्प नाम की जगह पे ओलंपिक हुए, वहां पहली बार ध्वज फहराया गया। क्या फहराया गया बच्चों? ध्वज, यानी कि फ्लैग जो है वहां पहली बार फ्लोन हुआ, ठीक है। और बच्चों इसमें पृष्ठभूमि यानी बैकग्राउंड है इसका व्हाइट कलर का। ओलंपिक का सिंपल सा ध्वज है, पूरा का पूरा व्हाइट है और पांच बच्चों ओलंपिक के फ्लैग हैं। ब्लू नीले को प्रदर्शित करेगा, येलो बच्चों जो हमारा है एशिया, जो ब्लैक है वो अफ्रीका को, ये जो ग्रीन है ऑस्ट्रेलिया को, और रेड जो है अमेरिका को, यानी कि अमेरिका जो महाद्वीप है। तो 1920 आपको याद रहना चाहिए। कुल कितनी बार ओलंपिक नहीं हो पाए? तीन बार नहीं हो पाए। तीन बार क्यों नहीं हो पाए बच्चों? क्योंकि एक बार, एक फर्स्ट का मतलब एक, तो एक बार तो प्रथम विश्व युद्ध की वजह से, और सेकंड का मतलब दो, और दो बार यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध की वजह से बच्चों, ठीक है। कितनी बार ओलंपिक नहीं हुए बच्चों? एक तो 1916 में नहीं हुए, 1940 में नहीं हुए, 1900 बच्चों किस में नहीं हुए? 44 में नहीं हुए। ये तो पड़ा प्रथम विश्व युद्ध के बीच में, और ये दोनों साल पड़ी हैं द्वितीय विश्व युद्ध के बीच में। किसके बीच में बच्चों? द्वितीय विश्व युद्ध के बीच में। तो बच्चों महिलाओं ने किस ओलंपिक में पहली बार भाग लिया? 1900 ईस्वी में, फ्रांस में हुए 1900 ईस्वी में। अठारह सौ चौरानवे छियानवे वाले कहां हुए थे बच्चों? यूनान यानी एथेंस में। कहां हुए थे? एथेंस में बच्चों। 1920 के कहां हुए थे? एंटवर्प में। इसमें क्या स्पेशल था? इसमें झंडा फहराया गया था, फ्लैग फहराया गया था, जिसकी पृष्ठभूमि कौन से कलर की है? सफेद कलर की है। और बच्चों जिसमें कितने रिंग हैं? पांच कलर के हैं। अमेरिका किसको रिप्रेजेंट करता है? रेड जो है बच्चों उसको अमेरिका करता है, ठीक है। बिल्कुल विशाल सही बात है। उन्नीस सौ उनतालीस से पैंतालीस तक चला। कब चला बच्चों? उन्नीस सौ उनतालीस से पैंतालीस। तो इस वजह से उनतालीस के बाद ये है और पैंतालीस से पहले ये है, इसलिए दो बार ओलंपिक खेल नहीं आयोजित हो पाए सेकंड वर्ल्ड वॉर की वजह से, और फर्स्ट वाले की वजह से पहली बार नहीं हो पाए बच्चों, ठीक है। चलो ओलंपिक की मशाल पहली बार किस ओलंपिक में जलाई गई? क्या सब, सवाल इसलिए पहले आंसर नहीं लिखा कि आप देख लो कि आपको ये आंसर पता है क्या।
मशाल पहली बार कब अपनाई गई? और बच्चों मशाल का वर्तमान स्वरूप, वर्तमान स्वरूप जिस जिस तरह की मशाल अब है वो कब अपनाई गई? 1920 में झंडा फहरा दिया, उसके बाद मशाल अपनाई गई बच्चों 1928 में अपनाई गई, बिल्कुल ठीक है। 1900 में महिलाओं ने हिस्सा लिया, 1920 में बच्चों देखो सबसे पहले अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ छियानवे में ओलंपिक हुए पहले, कौन से बच्चों? आधुनिक, ठीक है। 1900 में महिलाओं ने हिस्सा ले लिया, 1920 में बच्चों एंटवर्प में झंडा फहरा दिया, 1928 में मशाल को अपना लिया बच्चों, मशाल जलाई गई। 1936 में वर्तमान स्वरूप मशाल का, वर्तमान स्वरूप मशाल का आठ आठ साल का अंतर है। 1920 जो है बच्चों झंडा फहरा दिया, आठ साल बाद मशाल अपना दी, उसके आठ साल बाद बच्चों फिर से जो अभी आधुनिक रूप की मशाल है वो, ठीक है, वो आधुनिक रूप वाली, ठीक है। चलो निशांत ठीक चलिए तैयारी। चलो बच्चों 2020-21 में आयोजित हुए थे, ये कौन से नंबर के ओलंपिक थे? जल्दी कमेंट करके बताओ बच्चों, ये कौन से नंबर के ओलंपिक थे जो 1920 वाले 21 में हुए हैं? जल्दी बताओ बच्चों, 1920 वाले जो 21 में हुए हैं वो कौन से नंबर के हैं? जल्दी से कमेंट करके बताओ बच्चों, जल्दी कमेंट करके बताओ। पुलकित ठीक चल रही है क्लास दूसरे चैनल पे भी? भाई घर से ना दोनों चैनल पे होती नहीं थी, तो आज पहली बार कराया है। अब क्योंकि घर से दोनों पे अगर हो जाएगा ना तो फिर एक आध क्लास एक्स्ट्रा भी कोशिश करूंगा ले लिया करूं आपके लिए, चाहे 10 मिनट की क्यों ना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बच्चों। बत्तीसवें जो बत्तीस कह रहे हैं ना वो बिल्कुल ठीक है बच्चों, बत्तीस वाले बिल्कुल ठीक हैं, बत्तीस वाले बिल्कुल ठीक हैं। चलो बहुत अच्छे पुलकित, आज तुम्हारी मेहनत काम आ गई, पूरे दिन लगा रहा लड़का के घर से क्लास ले पाऊं मैं, है ना। चलो बच्चों चलो शुरू करते हैं। ओलंपिक की मशाल पहली बार किस ओलंपिक में जलाई गई? 1928 के एम्स्टर्डम में, 1920 वाले एंटवर्प में हुए थे, 1900 में महिलाओं ने हिस्सा लिया था। सारे के सारे उंगलियों पे होंगे कि साल खत्म हो जानी चाहिए, ठीक है। चलो बच्चों, मशाल के वर्तमान स्वरूप को कब अपनाया गया? ये अपनाया गया बच्चों 1936 के बर्लिन ओलंपिक में, और अभी हमारे 32वें ओलंपिक हुए। 2024 के कहां होंगे? तीन शहर बताता हूं आपको, तीन शहर बच्चों। एक तो है ब्रिस्बेन, क्या है बच्चों? ब्रिस्बेन है ऑस्ट्रेलिया में। एक है लॉस एंजलिस अमेरिका में, जहां हॉलीवुड है, जहां हॉलीवुड है बच्चों, ठीक है। और एक है पेरिस शहर, एक है पेरिस शहर बच्चों। एक नंबर ब्रिस्बेन, दो नंबर लॉस एंजलिस, तीन नंबर पेरिस। अगले तीनों ओलंपिक इन तीन जगह पे होने वाले हैं, अगले तीन ओलंपिक इन तीन जगह पे होने वाले हैं। अगर आपको जाने का मौका मिले पहले नंबर पे, अगर आपको पहले नंबर पे जाने का मौका मिले तो आप इनमें से कौन से शहर जाओगे? जल्दी से कमेंट करके बताओ। अगर आपको जाने का मौका मिल जाए मेरे शेरों तो कौन सी जगह जाना पसंद करोगे? जल्दी बताओ। क्या ब्रिस्बेन जाओगे, क्या लॉस एंजलिस जाओगे, या पेरिस जाओगे पहले नंबर पे? शाबाश भाई, जो कह रहे हैं Paris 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 Paris, एक भी बच्चा ऐसा नहीं है जो पेरिस ना कहता हो। बिल्कुल बच्चों, सबसे पहले आप जाना चाहोगे पेरिस, क्योंकि पेरिस इतनी सुंदर जगह जो है, ठीक है। दूसरे नंबर पे अब पेरिस के जहाज की सीट हो गई फुल, और वही बोले लोग जो आपको कंपनी ले जा रही है ना, वो बोली भाई पेरिस तो फुल है, अब बताओ कहां जाना चाह रहे हो। दूसरे नंबर पे बताओ, तो आप कहोगे चलो कम से कम हॉलीवुड के स्टूडियो वगैरह देखे आएंगे, वहां के एक्टर्स को देखाएंगे, ठीक है। तो दूसरे नंबर पे बच्चों लॉस एंजलिस, ठीक है, लॉस एंजलिस जाओगे। और तीसरे नंबर पे जाओगे कहां? ब्रिस्बेन, ठीक है बच्चों, ब्रिस्बेन जाओगे तीसरे नंबर पे। अब आप बताओ कि भाई ये पेरिस कहां है? फ्रांस में। तो हो सकता है आपसे देश पूछ ले, तो आपको पहले शहर याद होगा तो देश आसानी से कर पाओगे बच्चों, ठीक है, देश आसानी से कर पाओगे। लॉस एंजलिस बच्चों, लॉस एंजलिस ये कहां है? यूएसए में है। और ब्रिस्बेन कहां है बच्चों? ऑस्ट्रेलिया में। कहां पे? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। कहां बच्चों? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। चलो तो ये आपके सारे क्वेश्चन हो गए। भारत ने ओलंपिक में पहली बार कब हिस्सा लिया था? जिस बार महिलाओं ने लिया था, जिस बार महिलाओं ने हिस्सा लिया था उसी बार भारत ने भी लिया था बच्चों। पहली बार किस ओलंपिक के लिए टीम भेजी थी? तो हमने जिस ओलंपिक में टीम कब भेजी थी बच्चों? हमने कब टीम भेजी थी? इसमें तो इंडिविजुअल एक अंग्रेज ने हमारी तरफ से हिस्सा लिया था 1900 में, हमने टीम भेजी 1920 में। कब भेजी बच्चों? इंडिया की टीम कब गई? 1920 में। कब गई बच्चों? 1920 में बच्चों, ठीक है। मशाल बच्चों, अब जैसे मशाल क्यों जलाई जाती है? ये देखने के लिए कि भाई हम लगातार चल रहे हैं, हम लगातार चल रहे हैं। जैसे शिक्षा की लौ जला रहा है कोई, शिक्षा की मशाल, उसी तरह ओलंपिक मशाल जो लगातार यानी निरंतरता का प्रतीक है, कभी भी नहीं बुझेगी, ये लगातार चलती रहेगी। बस इसका इतना ही मतलब होता है और कोई ज्यादा नहीं बच्चों, ठीक है। तो 1900 में हमने लिया, टीम हमारी गई कब बच्चों? टीम हमारी गई जिस बार झंडा। अब एक बार एक मिनट में बस सारा का सारा वो कर लो रिकैप बच्चों। अट्ठारह सौ चौरानवे, 23 जून अट्ठारह सौ चौरानवे में बनी ओलंपिक कमेटी, ठीक है। अट्ठारह सौ छियानवे में एथेंस में हो गए क्या बच्चों? ओलंपिक खेल। अट्ठारह सौ छियानवे में पहले हो गए, ठीक है। 1900 में महिलाओं ने हिस्सा ले लिया और 1900 में ही भारत ने भी हिस्सा ले लिया, एक इंडिविजुअल आदमी ने बच्चों, ठीक है। 1900 में ही महिलाओं ने। 1920 में बच्चों झंडा फहरा दिया और हमने टीम भेज दी। 1920 में झंडा फहरा दिया और हमने टीम भेज दी बच्चों, ठीक है। 1928 में मशाल जल गई, लेकिन जो वर्तमान स्वरूप है मशाल का वो 1936 में जला। कब जला बच्चों? 1936 में जला, ठीक है, ध्यान रहेगा, 1936 में वो जला बच्चों, ठीक है। चलो तो बच्चों ओलंपिक के उद्घाटन में सबसे आगे कौन सी टीम, सबसे पीछे कौन सी टीम, और ओलंपिक में मैस्कट कब से शुरू हुआ? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। मैस्कट कब से शुरू हुआ बच्चों? 1900।
से, यानी 1936 के बाद कोई इंपॉर्टेंट घटना कब हुई? 1968 में, जो मैस्कट शुरू हुआ बच्चों। क्या हुआ? शुभंकर की शुरुआत की गई। किसकी? शुभंकर की शुरुआत की गई। कब की गई बच्चों? वो शुभंकर की शुरुआत की गई, ठीक है। तो देखो यूनान की टीम सबसे पहले रहती है, ये इस चीज का प्रतीक है कि सबसे पहले खेल कहां हुए? यूनान में। जहां शुरू हुए वो टीम पहले नंबर पे, जहां शुरू हुए वो टीम बच्चों पहले नंबर पे। और सबसे पीछे कौन सी टीम रहती है बच्चों? मेजबान देश की। सबसे पीछे रहती है मेजबान देश की। किसकी? मेजबान, यानी कि कौन सा, जो कि होस्ट कंट्री है, जहां आयोजित किए जा रहे हैं बच्चों, ठीक है, जहां आयोजित किए जा रहे हैं बच्चों, ठीक है। आज मैं नहीं कहूंगा बच्चों, एक बच्चा कह रहा है, गौरव कुमार जैन कह रहे हैं लाइक कर दो सब, भाई लाइक के लिए मैं आज नहीं कहूंगा, मैं दो क्लास ले नहीं पाया, ना मैं कल ले पाया शाम ना आज सुबह, इसलिए मेरी तो हिम्मत नहीं पड़ रही भाई। अभी आप पढ़ो, होने दो एक दो दिन रेगुलरिटी, फिर से कल सुबह की क्लास लो, कल शाम की क्लास लो, तब मैं कहूंगा कि क्लास को लाइक कर दो, ठीक है। चलो, किसी एक ओलंपिक में सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक जीतने का नाम रिकॉर्ड किसके नाम पे, क्या आपको पता है बच्चों? बिल्कुल ठीक है, मिराई तोवा था बच्चों, बिल्कुल मिराई तोवा इस बार का मैस्कट था, बिल्कुल ठीक है बच्चों, ठीक है। चलो, सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड किसके नाम पे एक ही ओलंपिक में, क्या आपको पता है? और एक ही ओलंपिक में सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक जीतने वाले एथलीट कौन है? जल्दी बताओ बच्चों, एथलीट कौन है? तो देखो रूस जो है 55 स्वर्ण पदक के साथ 1988 में सियोल ओलंपिक हुआ। रूस के सबसे ज्यादा एक ही ओलंपिक में पदक हैं, रूस के सबसे ज्यादा एक ही ओलंपिक में पदक हैं। और बच्चों अगर एक एथलीट के बारे में बात करें तो माइकल फेल्प्स ने जीते सबसे ज्यादा बीजिंग में 8 स्वर्ण पदक। ये जो स्वर्ण पदक का सबसे ज्यादा का रिकॉर्ड है ना, ये अक्सर किसके नाम पे होता है? ये अक्सर बच्चों किसी किसके नाम पे होता है? किसी तैराक के ही नाम पे होता है, क्योंकि तैराकी की बहुत सारी प्रतियोगिताएं होती हैं, ठीक है, तो अक्सर तैराक के नाम पे होता है। और ये माइकल फिलिप्स जो हैं बच्चों, इन्होंने जीते थे कुल मिला के 28 मेडल ओलंपिक में। यानी अगर हमारे 2020 वाले मेडल हटा दो ना, 2020 जो कि 21 में हुए हैं, जो ये 7 मेडल हटा दो, तो हमारे टोटल आज तक जीते हुए पदक माइकल फिलिप्स के बराबर बैठते थे। अब हमारे 35 हो गए हैं, अब हमारे 35 हो गए बच्चों, लेकिन अगर पिछले ओलंपिक तक की बात करें तो हमारे 28 थे और माइकल फेल्प्स के भी 28 थे, तैराक थे अमेरिका के, और एक ही उसमें सबसे ज्यादा अगर स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड है तो रूस के नाम है। अगर एक खिलाड़ी के नाम पे बात करें बच्चों तो वो किसके नाम पे है? वो माइकल फिलिप्स के नाम पे है बच्चों, ठीक है। 2016 के ओलंपिक का आयोजन ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में हुआ और इसमें भारत का स्थान था 67वां। कौन सा बच्चों? भारत का स्थान इसमें था 67वां, अगर हम 2016 की बात करें बच्चों। अब हम आ जाते हैं इस साल के ओलंपिक पे, ठीक है।
अब तक क्लियर है? जल्दी बताओ बच्चों। ये तो स्टैटिक क्वेश्चन थे जो बनते हैं, स्टैटिक क्वेश्चन थे ये जो बनते हैं बच्चों किसी भी एग्जाम में आने के। अब हम बात करेंगे ओलंपिक 2020 की। कौन से की बात करेंगे? ओलंपिक 2020 की बात करेंगे। जल्दी बताओ बच्चों, अभी तक क्लियर है? जल्दी थम्स अप कर दो भाई, लाइक के लिए नहीं बोल रहा, थम्स अप तो कर दो जल्दी से। अब की बार अड़तालीसवां नंबर था, निशांत कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक है बच्चे, इस बार अड़तालीसवां ही नंबर था, बिल्कुल ठीक, बहुत बढ़िया बच्चों। रितिका भी आज क्लास में, रितिका बहुत दिनों बाद क्लास ज्वाइन करी है। बीच बीच में जो गैप ले जाते हैं ना हम, यही नुकसान करता है तैयारी में, गैप नहीं करना है बच्चों, ठीक है। मेरा गैप जो होगा उसे तो भाई मैं क्षतिपूर्ति कर दूंगा, ये तो वादा करता हूं कि अगर मैं एक दिन नहीं पढ़ा पाया तो अगले दिन जरूर कर दूंगा। और बच्चों किसी दिन क्लास ना हो ना एक परसेंट, तो जनवरी से लेके दिसंबर 2021 तक की प्ले लिस्ट पड़ी है, रोज जिस दिन ना हो एक घंटे के करीब की क्लास होती है, उस दिन वो एक जरूर देख लिया करो, उसमें एमसीक्यू फॉर्म में क्वेश्चन है, बहुत आसान आपके लिए हो जाएंगे। जल्दी से देखते हैं बच्चों, ये है बच्चों शुरुआत। शुरुआत कब हुई बच्चों इसकी, जल्दी बताओ शुरुआत कब हुई? तो शुरुआत वाला क्वेश्चन वैसे अब कम पूछेगा है ना, लेकिन 2021 में हुई है शुरुआत। कब? 2021 में। पर फिर भी अगर पूछ ले तो आप बताओगे 23 जुलाई से 8 अगस्त, 23 जुलाई से 8 अगस्त, क्योंकि 7 अगस्त को जीता था हमने एक पदक। कौन सा बच्चों? 7 अगस्त को हमने एक मोस्ट इंपोर्टेंट पदक जीता था, गोल्ड मेडल। और उससे अगले दिन मुझे याद है बच्चों, उससे अगले दिन क्या था? ओलंपिक का समापन था। यानी गोल्ड मेडल से अगले दिन ओलंपिक का समापन था, गोल्ड मेडल से अगले दिन बच्चों ओलंपिक का समापन था। तो शुरुआत 23 जुलाई 2021 को, समापन 8 अगस्त 2021 को। 32वें समर ओलंपिक थे। कौन से? 32वें थे बच्चों। 2020 में दोनों ओलंपिक हुए बच्चों, एक तो पैरालंपिक भी हुए जो दिव्यांग खिलाड़ियों के लिए बच्चों, किसके लिए? दिव्यांग खिलाड़ियों के लिए। तो 2020 का जो ओलंपिक है, मिराई तोवा और बच्चों सोमेटी, मिराई तोवा और सुमेटी इसके शुभंकर थे। क्या? मिराई तोवा और सुमेटी इसके शुभंकर थे। क्या थे बच्चों? मिराई तोवा और सुमेटी। मिराई तोवा किसका? मेन जो समर ओलंपिक है, और पैरालंपिक का बच्चों सुमेटी, पैरालंपिक का सुमेटी बच्चों। ओलंपिक लॉरेल पुरस्कार किसको दिया गया? ओलंपिक बच्चों जिसने खेलों के लिए बहुत योगदान दिया हो उसे ओलंपिक लॉरेल नाम का खिलाड़ी वो दिया जाता है बच्चों, मोहम्मद यूनुस को। किसको? मोहम्मद यूनुस को दिया गया। और दूसरा ही था ये ऐसा पुरस्कार, ठीक है, दूसरा ही पुरस्कार था। तो ओलंपिक लॉरेल पूछा जाए आप मोहम्मद यूनुस क्या बताओगे बच्चों? मोहम्मद यूनुस बताओगे, है ना बच्चों। अब एक क्वेश्चन बनता है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? वो समिति जो लुसाने स्विट्जरलैंड में है, वो है बच्चों थॉमस बाक। कौन है? थॉमस बाक उसके अध्यक्ष हैं बच्चों। 2021 में पहला गोल्ड मेडल किसने जीता था? चीन की शूटिंग खिलाड़ी कियान यांग ने। किसने बच्चों? कियान यांग ने पहला बच्चों, कियान यांग ने पहला। और दूसरा बच्चों सबसे युवा खिलाड़ी, कई पेपर में अब तक पूछ चुके हैं 2021 के ओलंपिक की, 2020 के ओलंपिक की सबसे युवा खिलाड़ी मोमजी निशिया। मोम कैसा होता है? बड़ा सॉफ्ट होता है ना, मोम जब जल जाए ना हाथ में देखना ऐसे लेके सॉफ्ट होता है। तो जिसकी कम उम्र होती है वो भी कैसा होता है बच्चा, वो भी सॉफ्ट होता है ना, जितनी कम उम्र होगी उतना बच्चा सॉफ्ट होगा। तो ये ध्यान रखना है, सबसे युवा खिलाड़ी मोमजी निशिया जापान की है बच्चों, ठीक है। स्ट्रीट स्केटबोर्डिंग इनका खेल था। और चीन की शूटिंग खिलाड़ी कियान यांग ने, शूटिंग खिलाड़ी कियान यांग ने, शूटिंग खिलाड़ी कियान यांग ने क्या जीता बच्चों? पहला गोल्ड मेडल जीता। गोल्ड मेडल जीतने वाला सबसे छोटा देश है बरमूडा। ये वही बरमूडा है जिसका बरमूडा ट्रायंगल फेमस है, बरमूडा ट्रायंगल फेमस है। ये कहां पड़ता है? ये उत्तरी अमेरिका है, ये सारा का सारा उत्तरी अमेरिका है बच्चों। इसमें ये देश ऊपर वाला कनाडा है और ये नीचे वाला जो देश है बच्चों ये क्या है? अमेरिका है। तो ये इसके पास है बरमूडा ट्रायंगल। तो जीतने वाला गोल्ड सबसे छोटा कौन सा है? बरमूडा है बच्चों, ठीक है, बरमूडा। भारत की तरफ से ध्वजवाहक जल्दी बताओ ओपनिंग में कौन थे? आप बताओगे बच्चों, आप बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बच्चों। सबसे पहले अच्छा मणिका कह रही है 1912 में ओलंपिक रिंग अपनाए गए थे। जल्दी बताओ कौन कौन मणिका की बात से सहमत है। 1912 में ओलंपिक रिंग, जल्दी बताओ बच्चों। नीरज चोपड़ा का नाम शुरू में कोई था ही नहीं बच्चों। नीरज चोपड़ा ने तो कैसे किया, एक साथ आके और बच्चों तहलका मचा दिया। सबसे पहले दो लोगों को, दो लोगों को रखा बच्चों ध्वजवाहक, फ्लैग बियरर, जो सामने चल के क्या झंडा हाथ में लेके चलते हैं, और वो जो जितना दल जाता है उसमें से वो दो सबसे सम्मानित मान लिए जाते हैं बच्चों, ठीक है। तो कौन कौन थे? मैरी कॉम बच्चों, मैरी कॉम भाई उनकी उपलब्धियों के बारे में तो कोई आपको बताने की जरूरत है नहीं। और दूसरा मनप्रीत सिंह, मनप्रीत सिंह हमारे हॉकी के कप्तान है, ठीक हो, है ना। देखो लड़के और लड़कियों को बराबरी देने के लिए दोनों में से एक एक चुन लिया, दोनों में से एक एक चुन लिया बच्चों, ठीक है। और समापन समारोह में हमारे बजरंग पूनिया जो अंतिम मेडल जीता था, इन सात मेडल्स में से अंतिम मेडल किसने जीता था? बजरंग पूनिया ने ही जीता था, ब्रॉन्ज बच्चों, कौन सा? ब्रॉन्ज जीता था। तो तीन नाम याद रखने, मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह शुरुआत में, और लास्ट में बजरंग पूनिया, क्योंकि बजरंग पूनिया ही राष्ट्र वाला मेडल भी जीता था बच्चों, ठीक है। मनप्रीत सिंह हॉकी के हैं, मैरी कॉम बॉक्सिंग की हैं, बजरंग पूनिया है कुश्ती के। पदक तालिका में पहला स्थान अमेरिका का बच्चों, अमेरिका का पहला स्थान, चीन का दूसरा स्थान, जापान का तीसरा स्थान। अमेरिका, चीन, जापान, अमेरिका, चीन, जापान, नाम याद रखना है। अमेरिका, चीन, जापान, अमेरिका, चीन, जापान। टोटल मेडल में भी यही बच्चों और गोल्ड मेडल में भी यही क्रम है। टोटल मेडल में भी यही क्रम है, अगर देखी जाए तो यही सेम क्रम। और अगर पूछे गोल्ड मेडल सबसे ज्यादा किसने जीते तो वो भी अमेरिका पहले नंबर पे, चीन दूसरे नंबर पे, जापान तीसरे नंबर पे। लेकिन आप ध्यान रखना, जिसके गोल्ड ज्यादा होते हैं ना, अगर टोटल पदक किसी के ज्यादा भी हो लेकिन गोल्ड कम है उसके, तो वो नीचे चला जाता है। जैसे ब्रिटेन चला गया, ब्रिटेन के देखो पदक टोटल पैंसठ हैं लेकिन गोल्ड मेडल जापान के ज्यादा हैं। तो इसीलिए अगर एक देश ने सत्तर पदक जीते लेकिन एक भी गोल्ड मेडल है और गोल्ड मेडल नहीं है, और एक देश ने केवल एक पदक जीता लेकिन वो गोल्ड मेडल है, तो कौन सा वाला पहले नंबर पे आएगा जल्दी बताओ, कौन से की रैंकिंग ऊपर रहेगी? एक ने सत्तर पदक जीते लेकिन सारे ब्रॉन्ज और सिल्वर हैं, एक ने गोल्ड मेडल जीता एक, केवल एक गोल्ड मेडल ही जीता है, तो किसकी रैंकिंग ऊपर आएगी जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बच्चों, किसकी रैंकिंग ऊपर आएगी? एक वाले की रैंकिंग, बिल्कुल ठीक है बच्चों, गोल्ड वाले की रैंकिंग ऊपर आने वाली है बच्चों, ठीक है। चलो तो ये इन तीनों चीज ध्यान रखनी है। भारत का स्थान अड़तालीसवां रहा बच्चों। भारत के कुल पदक सात थे। पहला पदक हमारी तरफ से जीता था किसने? साइखोम मीराबाई चानू, जिनका पूरा नाम है साइखोम मीराबाई चानू। वैसे बच्चों मीराबाई चानू कहते हैं ज्यादातर, ठीक है। तो सिल्वर मेडल जीता और पहला पदक इन्होंने ही जीता था। उनचास किलोग्राम भार वर्ग में पूछ लेता है कुल कितना वजन उठाया था इन्होंने, दो सौ दो किलो वजन उठाया था, दो बार उठता है, ठीक है, दो सौ दो किलो वजन उठा था बच्चों, ठीक है। उनचास केजी वेट कैटेगरी में यह है, पहला मेडल, मेडल की शुरुआत इन्होंने करवाई थी बच्चों। यह है भारत की शेरनी मीराबाई चानू। दूसरा मेडल बच्चों रवि दहिया ने दिलवाया, सिल्वर मेडल दिलवाया इन्होंने भी कुश्ती में, सिल्वर मेडल कुश्ती में। भारत के पदक कैसे हैं? वन टू का फोर, वन टू का फोर, एक गोल्ड मेडल, दो सिल्वर मेडल, चार ब्रॉन्ज मेडल। तो सिल्वर वाले तो हमने दोनों खिलाड़ी पढ़ लिए बच्चों। एक तो है उनचास किलो भार वर्ग में क्या वेट लिफ्टिंग वाली मीराबाई चानू, एक है कुश्ती वाले सत्तावन किलोग्राम में रवि दहिया, सत्तावन किलोग्राम में रवि दहिया बच्चों, ठीक है, सत्तावन किलोग्राम में रवि दहिया। मीराबाई चानू मणिपुर की हैं और बच्चों ये हैं हरियाणा के। मीराबाई चानू मणिपुर की हैं, ये हैं हरियाणा के, और मणिपुर सरकार ने एएसपी बनाया है उन्हें, ठीक है, एएसपी, डीएसपी से ऊपर एएसपी फिर एसपी होता है, ठीक है, असिस्टेंट सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, क्या बोलते हैं ना, असिस्टेंट सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, ठीक है, एएसपी बनाया है मणिपुर की सरकार ने इनको बच्चों, ठीक है। तो ये हो गए। अगला है बच्चों पीवी सिंधु ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। पीवी सिंधु आपको पता होगा दो हज़ार सोलह में उन्होंने सिल्वर जीता था, 2016 में बच्चों उन्होंने सिल्वर जीता था, इस बार उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, यानी दो मेडल जीत लिए ओलंपिक में। और ऐसा करने वाली पहली महिला है पीवी सिंधु। ऐसा करने वाली यानी भारत की तरफ से एक से ज्यादा मेडल जीतने वाली, दो मेडल जीतने वाली पहली महिला कौन है बच्चों? पीवी सिंधु है, ठीक है। चलो पहली, और 2016 रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल इन्होंने जीता था, अब जीता है ब्रॉन्ज। तो तीन खिलाड़ी हो गए बच्चों। चौथा खिलाड़ी हमारा लवलीना बोरगोहेन। बच्चों लवलीना बोरगोहेन असम की हैं। कहां की? असम की हैं, असम की। और आप जानते हो असम से इनसे पहले कोई भी खिलाड़ी ओलंपिक में कोई भी पदक नहीं जीत पाया था, यानी असम की किसी खिलाड़ी ने पहली बार जीता बच्चों, पहली बार जीता बच्चों, ठीक है। क्या आवाज कट रही है बच्चों? क्या आवाज कट रही है बच्चों? जल्दी बताना एक बार, जल्दी बताओ बच्चों। विशाल आवाज कट रही है क्या? ठीक आ रही है? ठीक है आवाज? ठीक है बच्चों, एक आध बच्चे को दिक्कत हो रही होगी, देख लो, हो सकता है नेट का इश्यू हो बच्चों को, है ना, नेट का इश्यू भी हो सकता है। साफ आ रही है, फिर नेट का इश्यू हो सकता है। चलो तो लवलीना बोरगोहेन उनहत्तर किलोग्राम वेट कैटेगरी में, ठीक है, उनहत्तर में बच्चों, है ना। चलो अगला क्वेश्चन है बजरंग पूनिया ब्रॉन्ज मेडल कुश्ती, लास्ट वाला मेडल इन्होंने जीता था, है ना, ब्रॉन्ज मेडल कुश्ती बजरंग पूनिया ने जीता था बच्चों पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में। कितने में? पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में बच्चों, ठीक है। और एक जीता बच्चों किसने? भारतीय हॉकी टीम ने। भारतीय हॉकी टीम ने, टीम ने इससे पहले कब जीता था? 1980 में मॉस्को में जीता था बच्चों। कब? मॉस्को में। और कौन सा जीता था? गोल्ड मेडल जीता था। कौन जीता था बच्चों? गोल्ड मेडल जीता था इससे पहले, ठीक है। और हमने बच्चों ब्रॉन्ज मेडल जीतने के लिए किसको हराया? जर्मनी को हराया। हमने जर्मनी को हराया बच्चों ब्रॉन्ज मेडल जीतने के लिए। किसको हराया? जर्मनी को हराया, ठीक है। यानी इकतालीस साल बाद हमने जीता है मेडल, इकतालीस साल बाद हमने मेडल जीता है बच्चों। और लास्ट में एक शेर जो है गोल्ड मेडल भाला फेंक बच्चों, गोल्ड मेडल भाला फेंक, गोल्ड मेडल भाला, भाला फेंक बच्चों, ठीक है। देश के लिए व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे व्यक्ति हैं, दूसरे व्यक्ति अगर देश के लिए स्वर्ण पदक की बात करें, सबसे पहले अभिनव बिंद्रा ने जीता था 2008 के ओलंपिक में। 2008 के हुए क्या थे? बीजिंग ओलंपिक में हमें सबसे पहले व्यक्तिगत यानी एक खिलाड़ी के द्वारा हमने जीत रखे हैं हॉकी में आठ आठ गोल्ड मेडल, हमने हॉकी में आठ आठ गोल्ड मेडल जीत रखे हैं, जिनमें से बच्चों छह तो लगातार ही थे, छह बिल्कुल लगातार, किसी और को दिया ही नहीं गोल्ड मेडल। लेकिन हमने व्यक्तिगत दो ही जीते हैं। उसमें भी अगर पूछ लिया जाए एथलेटिक्स में या ट्रैक एंड फील्ड में पहली बार गोल्ड मेडल किसने जीता है, तो वो नाम आ जाएगा नीरज चोपड़ा का बच्चों। सात अगस्त को जीता इन्होंने, आठ को खत्म हो गया था ओलंपिक, तेरह से शुरू हुआ था बच्चों, तेरह जुलाई से शुरू हुआ था, तेईस सॉरी तेईस जुलाई से शुरू हुआ था और 8 अगस्त को खत्म हो गया था। और खत्म होने से एक दिन पहले जीता किसने? हमारे शेर नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता बच्चों, ठीक है। चलो नीरज चोपड़ा ने जीता बच्चों गोल्ड मेडल, ठीक है बच्चों। चलो तो ये है नीरज चोपड़ा, दो व्यक्तिगत मेडल जीतने वाले पहले खिलाड़ी। व्यक्तिगत माने एक तो टीम खेलती है, मान लो हॉकी जीत, हॉकी में जीत गया तो वो एक आदमी ने नहीं जीता, वो एक टीम ने जीता। लेकिन जैसे अब कुश्ती में तो आदमी जीतता है, है ना, टीम नहीं जीतती। तो ऐसे ही दो व्यक्तिगत जीतने वाले पहले सुशील कुमार थे, उन्होंने आठ और बारह में जीता। आठ और बारह में पहले ब्रॉन्ज जीता फिर सिल्वर, पहले ब्रॉन्ज फिर सिल्वर बच्चों, ठीक है। और दूसरा बच्चों भारत के ओलंपिक कुल पदक हो गए पैंतीस और कुल गोल्ड मेडल हो गए दस। अब हमारे कुल पदक हैं पैंतीस, कुल गोल्ड मेडल हो गए दस आज तक के बच्चों, ठीक है। अगर बात करें दो व्यक्तिगत तो पुरुषों में भी एक नहीं जीता है सुशील कुमार ने, महिलाओं में पीवी सिंधु ने। पुरुषों में सुशील कुमार ने, महिलाओं में पीवी सिंधु ने। इन दोनों में से भी पहले किसने जीता? सुशील कुमार ने जीता था बच्चों। किसने? सुशील कुमार ने जीता था, ठीक है। भारतीय हॉकी टीम पहली बार कहां तक पहुंची? महिलाओं की, महिलाओं की हॉकी टीम ने पहली बार सेमीफाइनल तक का सफर तय किया। क्या बच्चों? सेमीफाइनल तक का सफर तय किया बच्चों। भारत का आधिकारिक ओलंपिक गीत कौन सा था? Cheer for India, cheer for India ये था हमारा ओलंपिक गीत बच्चों। जिम्नास्टिक की प्रतियोगिता में जज के तौर पर पहली बार कोई भारतीय गए। ये सीधे सीधे जो सवाल आएंगे वही मैंने लिखे हैं। दीपक काबरा जो हैं जिम्नास्टिक में एज ए जज गए पहली बार भारत से, एज ए जज गए पहली बार भारत से। जो हॉकी टीम है पुरुषों की, उसने तो सेमीफाइनल में बच्चों सफर, उसने भी सेमीफाइनल तक का तय किया और महिलाओं ने भी किया, लेकिन उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता और महिला टीम जो है वो ब्रॉन्ज मेडल, ब्रॉन्ज मेडल का मैच हार गई। इसमें दोनों में इतना ही अंतर है बच्चों, ठीक है। चलो है ना, पुरुष हॉकी का स्वर्ण पदक बेल्जियम ने जीता, पुरुष फुटबॉल का ब्राजील ने, ये दोनों जरूर याद रखने। पुरुष हॉकी का बेल्जियम ने, पुरुष फुटबॉल का ब्राजील ने, पुरुष हॉकी का बेल्जियम ने बच्चों, और पुरुष फुटबॉल का ब्राजील ने जीता, ठीक है। टेनिस का किसने जीता? अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने। टेनिस का अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने पुरुषों वाला और महिलाओं वाला बेलिंडा बेंकिक। ये नाम भी जरूर याद रखने, क्योंकि टेनिस का पूछ लेता है, ब्राजील फुटबॉल का पूछ लेगा, बेल्जियम हॉकी का पूछ लेगा, अलेक्जेंडर ज्वेरेव टेनिस का पूछ लेगा, बैडमिंटन का पूछ लेगा, विक्टर एक्सेल्सन कौन है बच्चों? विक्टर एक्सेल्सन भी पूछ सकता है बच्चों, ठीक है, वो टेनिस के, उसके बैडमिंटन के, ठीक है। चलो तो ये मैंने आपको बता दिया बच्चों, दीपक काबरा वाला, बेल्जियम हॉकी वाला ये भी बता दिया, अलेक्जेंडर ज्वेरेव टेनिस में पुरुषों का खिताब, महिलाओं का बच्चों बेलिंडा बेंकिक ने जीता है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलो तो ये हमारा रहेगा बच्चों कौन सा टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम चैनल है R W A current affairs, ठीक है। हमारी ऐप के अलावा R W A current affairs पे आपको मिलेगा क्या बच्चों? R W A current affairs पे मिलेगा हमारी ऐप के अलावा आपको ये मटेरियल, ठीक है। चलो कल बच्चों थोड़ी बड़ी क्लास करवाऊंगा, कोशिश करूंगा कि एक घंटे के करीब की क्लास हो, क्योंकि कल अब थोड़ा सा कोर्स खिंचवाना है इस वीक, ठीक है। क्या आप तैयार हो क्या आओगे? क्या आप तैयार हो क्या आओगे बच्चों सारे के सारे? कल थोड़ा मैं चाह रहा हूं कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार करा दिए जाएं और थोड़ा खींच के एक घंटे करा दिए जाएं। रेडी हो आप सब बच्चों? इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आपको प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएगी। इसका मैं यहाँ पे आरडब्ल्यू current affairs पे लिंक भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। चलो तो आज के लिए भाई इतना ही। ये और हाँ एक चीज और मैं बता दूं बच्चों, कई बार मेरे कंप्यूटर से ना ये फाइल जाने में दिक्कत होती है, तो आप पीडीएफ का वेट अगले दिन 12 बजे तक कर लिया करो बस। अगर 12 बजे तक कर लिया करो, अगर फिर दिक्कत हो तो आप कर लिया करो, वरना तो फोन वगैरह टीम पे मत किया करो। आपको ना तुरंत इतनी जल्दी पीडीएफ पढ़नी भी नहीं चाहिए। आपने तभी क्लास ली तभी पीडीएफ पढ़ा, कोई फायदा नहीं होगा। कम से कम क्लास की थोड़ी धुंधलापन तो आने दो क्लास को, कम से कम 24 घंटे बाद पीडीएफ पढ़ो, मेरा तो यही मानना है। बाकी आप भाई समझदार हो, अगर आपको लगता है कि नहीं जी हम तो तुरंत ही पढ़ेंगे तो फिर वो आपकी मर्जी है, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, कल फिर मिलते हैं सुबह सुबह पहले, है ना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।